Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के लिए एक Magical Hair oil लेके आई हूँ और मुझे ऐसा लगता है ये लगाने के बाद आप अपने हेयर फॉल की जो प्रॉब्लम है वो आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और आप इसे बहुत ही पसंद करेंगे। मैंने क्या क्या लिया है फटाफट से आपको दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैंने एक फ्राई पैन लिया है जिसमें हम ऑयल गर्म करेंगे। एक मोटर पेस्टल लिया है जिसमें हम कुछ चीज़ों को थोड़ा सा क्रश करेंगे। आप चाहे तो मिक्सर में भी कर सकते हैं, पर मैं पाउडर प्रेफर नहीं करती हूँ। और उसके बाद मैंने थोड़ी सी मेथी, थोड़ी सी कलौंजी और एक टीस्पून रखा है मेज़रमेंट के लिए और एक कप रखा है और ग्लास कंटेनर रखा है जिसमें हम बाद में अपना ऑयल जो बनाएंगे उसे स्टोर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अभी फटाफट ये ऑयल बनाना। गाइस, ये ऑयल मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी देती हूँ कि किसी को ये एक हफ्ते में इफेक्ट दिखेगा, किसी को दो हफ्ते में, किसी को वन मंथ में। पर अगर आप हफ्ते में जब भी तेल लगाते हैं तो नॉर्मल कोकोनट ऑयल लगाने की जगह ये वाला ऑयल लगाइए, जिसमें मैंने एक चम्मच, मतलब एक बड़ा चम्मच मेथी डाला है, एक बड़ा चम्मच कलौंजी डाला है। दोनों को हम मोटर पेस्टर में हल्का दरदरा सा क्रश कर लेंगे, एकदम पाउडर नहीं बनाएंगे। बहुत ही आसान है, बहुत फास्ट बनता है। इसका शॉर्टकट भी मैं लास्ट लास्ट में आपको बताऊंगी कि अगर आप मोटर पेस्टल से नहीं करना चाहते तो मिक्सर में पीस लीजिए, अगर आपको उतना भी नहीं कर, करना है तो आप खड़ा भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने किस तरह से क्रश कर लिया, आपको पास से दिखा रही हूँ मैं, ज़्यादा क्रश नहीं करना है। आप चाहें तो डायरेक्टली बिना क्रश करे भी डाल सकते हैं, पर क्रश कर दो तो उसके फ़ायदे थोड़े बढ़ जाते हैं। तो ये देखिए क्रश कर लिया हमने। अब हम ऑयल निकालेंगे अपने फ्राई पैन में जिसमें हम ऑयल गरम करने वाले हैं। अगर आपके पास नॉर्मल जो लोहे का बर्तन रहता है और थोड़ा हेवी बॉटम का रहेगा वो लीजिए। अगर आपके पास नहीं है तो फिर नॉर्मल जो आपके पास अवेलेबल है उसमें गरम कर लीजिए। गरम करने का भी तरीका होता है, किस तरह से गरम करना है वो भी मैं आगे बताती हूँ, क्योंकि हमारा ऑयल जो हम तैयार कर रहे हैं वो बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए। अगर ऑयल जल गया तो उसके फ़ायदे हमें नहीं मिल पाएंगे। तो थोड़ा ऑयल मैं और ले रही हूँ, आधा कप का जो मेज़रमेंट कप होता है वो लिया है, मैं थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ। आप एक साथ अगर आपका बड़ा है फ्राई पैन तो उसमें एक बार में एक बड़ा कप ले लीजिए और क्रश किया हुआ मेथी और कलौंजी हम इसमें ऐड कर देंगे। बाकी के भी जो चीज़ें हैं वो भी अब हम अभी ऐड कर देंगे। आप चाहें तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं गर्म करने के बाद, पर मैं सब एक साथ करूंगी तो फटाफट से हो जाएगा। अभी हम दो से तीन चम्मच कैस्ट्रोल ऑयल डालेंगे, जो कि किसी भी मेडिकल स्टोर में एकदम आसानी से मिल जाता है। और कैस्ट्रोल ऑयल तो आप जानते ही हैं कि कितना फ़ायदेमंद होता है। तो गाइस बस इतना दो से तीन चम्मच इसे भी मैं ऐड कर दूंगी। और गाइस बताना चाहूँगी कि Hair oil लगाने से ही आपके हेयर फॉल या हेयर ग्रोथ सब एक बार में नहीं हो जाएगा। बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है अपने हेयर, Hair care के लिए। तो इसके लिए मैं बता देना चाहूँगी, अगर एक्सट्रीमली आपके हेयर फॉल हो रहे हैं तो सबसे पहले आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए और अपने विटामिन चेक करा लीजिए, अपने नॉर्मल जो रूटीन हेल्थ चेकअप होता है वो कर लीजिए।
उसके बाद देखिए विटामिन ई के कैप्सूल्स मैं ऐड कर रही हूँ। थ्री कैप्सूल्स मैंने ऐड किया, आप चाहें तो दो भी कर सकते हैं। दूसरी बात ये बताना चाहूँगी कि जब आपका हेल्थ चेकअप हो गया, सब कुछ अच्छा है, तो आप इस तरह के ऑयल लगाइए और छोटी छोटी और भी बातें बताती हूँ आगे, वो सब भी करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका हेयर फॉल भी रुक जाएगा, हेयर ग्रोथ भी होने लग जाएगी और आपके बाल बहुत ही घने और लंबे हो जाएंगे। और ये ऑयल से हंड्रेड एंड वन परसेंट आपके बालों को फ़र्क पड़ेगा। गाइज़ ये ऑयल के थ्रू आपने बाहर से तो अपने बालों को पोषण दे दिया है, लेकिन अंदर से भी आपकी हेल्थ हेल्थ कैसी है उसका भी फ़र्क आपके बालों पे पड़ता है। तो क्या खाना चाहिए उसका भी मैं वीडियो बहुत जल्द शेयर करने वाली हूँ। एक लड्डू की रेसिपी है जो हमारे वेजिटेरियन, स्पेशली वेजिटेरियन लोगों के लिए तो बहुत ज़रूरी है। विटामिन की के की कमी से भी बाल झड़ते हैं और ये साइंटिफिक प्रूफ है कि बायोटिन की कमी से हमारे हेयर फॉल होते हैं। तो बायोटिन की रेसिपी मैं बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूँगी, तब तक कि आप ये ऑयल लगाना शुरू कर दीजिए। तो हैवी बॉटम का मैंने तवा ले लिया है, तवा को हम गर्म कर लेंगे अच्छे से। डायरेक्टली फ्लेम में नहीं रखेंगे गाइस, क्यों नहीं रखेंगे वो भी बताती हूँ। अगर डायरेक्टली आप फ्लेम पर अपना पैन रख दोगे तो आपका जो नारियल तेल है वो थोड़ा जल जाएगा और नारियल तेल अगर जल गया तो नारियल तेल से होने वाले बाल को जो फ़ायदे हैं वो आपको नहीं मिलेंगे। तो इसलिए हमने हैवी बॉटम का तवा रखा है, तवे के ऊपर पैन रखा है और फ्लेम को बिल्कुल लो में रखा है, एकदम सिम पे कर देंगे अपनी, मतलब एकदम धीमा कर देंगे और 10 मिनट तक हम इसे पकाएंगे। ध्यान रखिए आपका तेल जलना नहीं चाहिए। आप अगर आपका बर्नर बहुत तेज़ जलता है या कुछ ऐसा है तो आप बिल्कुल सिम में रखकर छोटे वाले बर्नर पर पकाइए। तो बस इस तरह से हम इसे गर्म कर लेंगे। तो अभी मैं आपको एक अल्टरनेट ऑप्शन भी बताने वाली थी, वो बताती हूँ कि आप शॉर्टकट में कैसे बना सकते हैं। सारी चीज़ों को एक साथ फटाफट डाल दीजिए। अगर आपके पास क्रश करने का टाइम नहीं है तो क्रश भी मत करिए। और इस ऑयल को आप दो से तीन दिन तक की धूप में रख दीजिए, तो आपको ऐसा गैस में पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीन चार दिन तक अच्छे से उसको धूप में रखिए, तो वो धूप में जैसे हम अचार पका लेते हैं उसी तरह ये तेल भी पका लेंगे। तो बस धूप में जैसे ही आप तीन चार दिन हो जाएं उसके बाद यूज़ करना स्टार्ट कर दीजिए। और इस तेल को आप आपको अगर छानना है तो छान भी सकते हैं और अगर नहीं छानना है तो डायरेक्टली कंटेनर में ठंडा करके भर लीजिए, छानने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नीचे ऑलरेडी जो चीज़ें हमने डाली हैं वो नीचे बैठ जाती हैं, लेकिन स्टिल आपको अगर लगता है कि छानना चाहिए तो आप छान कर भी भर सकते हैं। जैसे कम्प्लीटली हम ठंडा करेंगे और ग्लास के ही कंटेनर में रखेंगे, प्लास्टिक के कंटेनर में हम बिल्कुल भी इसे स्टोर नहीं करेंगे। तो गाइज़ एक्सरसाइज करिए, बायोटिन खाइए और बायोटिन में नेचुरल वे पे आप बायोटिन कैसे खा सकते हैं मैं बहुत जल्द आपके साथ एक वो भी वीडियो शेयर करूँगी। और हो सके तो आयरन की चीज़ें खाइए, जैसे पालक, पालक का सूप पीजिए, पालक का रस पी सकते हैं तो सुबह मॉर्निंग में वो भी पीजिए।
ये सारी चीज़ों को अगर आप फॉलो करते हैं तो बहुत जल्द आपके हेयर ग्रोथ भी होने लग जाएगी, आपका हेयर फॉल भी रुक जाएगा, ड्राइनेस, आपके बाल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। और हाँ, जो आप केमिकल वाला शैम्पू यूज़ करते हैं वो नहीं यूज़ करिए, नेचुरल शैम्पू यूज़ करिए, होममेड यूज़ करिए, DIY करिए और वो यूज़ करिए। जैसे आज मैंने Homemade Hair oil आपके साथ शेयर किया है, वैसे ही होममेड मैं बहुत जल्दी शैम्पू भी शेयर करूँगी आपके साथ और बहुत जल्द बायोटिन की रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी कि बायोटिन हम किस तरह से कंज्यूम करें, किस तरह से खाएं, कितना खाएं, कैसे खाएं। और गाइस ये मेडिकल प्रूफ है, इस चीज़ का मेडिकल में प्रूफ भी है कि बायोटिन अगर आप अच्छे से लेते हैं, सफिशेंट जितनी आपके बालों को ज़रूरत है, तो आपके नए बाल भी उगने लग जाएंगे। तो मैं बहुत जल्द वो भी लड्डू लाऊंगी आपके साथ शेयर करने के लिए। तब तक के लिए गाइज आप सिर्फ और सिर्फ ये तेल लगाना शुरू कर दीजिए और आपको हंड्रेड परसेंट फ़र्क आपके बालों में नज़र आएगा। और जो भी फ़र्क आपको अपने बालों में नज़र आता है उसे प्लीज़ प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर मुझे बताइए, क्योंकि आप अगर अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करते हैं तो मुझे नई नई चीज़ें आपको आपके साथ शेयर करने के लिए करने में मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। क्योंकि नॉर्मली हम अपनी अपने लिए भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं, बहुत सारे ट्राई करते हैं, कुछ पास होते हैं, कुछ फेल होते हैं। तो गाइज़ मैं सिर्फ वही एक्सपेरिमेंट आपके साथ शेयर करती हूँ जो मुझे में अच्छे लगते हैं, जो मुझे लगता है कि नहीं ये सही है, वही चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये मैं खुद पहले ट्राई करती हूँ, बनाती हूँ, उसे लगाती हूँ, एक दो तीन हफ्ते जितने भी हफ्तों में अगर फ़र्क दिखता है तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो आपका टाइम भी सेव होता है कि आप हंड्रेड परसेंट जो चीज़ें फ़ायदा करती हैं मैं वही आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर आप चाहें तो डायरेक्टली पूरा डाल सकते हैं, छानना चाहें तो छान सकते हैं, और अगर नहीं छानना है तो नहीं भी छान कर डायरेक्टली भर लीजिए, नीचे बैठ जाती हैं सारी चीज़ें। तो बस आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, इन्फॉर्मेटिव होगा और आपके बालों को घना करने में आपकी सहायता करेगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।